नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ आलू dahi tadka। ये आलू वाली dahi tadka है जो इतनी खाने में मज़ेदार लगती है ना, मतलब अभी देखो इतनी ज़्यादा गर्मी है तो आप ये dahi tadka बना लो आलू वाली, ऐसे ही खा लो या फिर इसे रोटी या बाखरी या चावल के साथ ले सकते हैं। उसके लिए देखिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस दो कच्चे आलू ले लेना है। यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ के लिए है, छोटे ले रहे हो तो चार से पाँच लेना, बड़े ले रहे हो तो बस एक ही लेना। मैंने मीडियम साइज़ के लिए इसलिए दो लिए हैं। इसका छिलका निकाल कर पतले पतले टुकड़ों में काट लेना है और इसके अंदर पानी डालकर रखना है, नहीं तो ये काले पड़ सकते हैं। इसी के साथ मैंने यहाँ पर तीन प्याज को इस तरह से लंबा लंबा काट लिया था और दो हरी मिर्ची काट ली थी। अब उसके बाद ना मैंने गैस को ऑन करके एक कढ़ाई रख दी है और इसमें मैंने डाल दिया है एक बड़ा चम्मच तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो ये जो आलू के टुकड़े हैं ना वो हमें इसके अंदर डाल देने हैं। अच्छे से मिला लेना है एक बार इसे और ढककर इसे धीमी आंच पर हमें तीन से चार मिनट के लिए पकाना है। जब तक ये पक रहा है ना, मैंने यहाँ पर एक बाउल ले लिया है और इसमें मैंने डाल दिए दो से तीन कप दही। ये घर की ताज़ी जमाई हुई दही है, आप मार्केट के भी ले सकते हैं। इसे हमें थोड़ा सा इस तरह से तोड़ लेना है और इसे हमें साइड में रख देना है। अब यहाँ पर लगभग चार से पाँच मिनट हो गए हैं और आलू को धीमी आंच पर ही पकाना। और आप देखिए आलू गल चुके हैं। तो ये जो आलू है ना, हम ये दही के अंदर डाल देंगे और इस तरह से दही के अंदर सारे आलू डालने के बाद फिर से कढ़ाई को हम गैस पर रख देंगे और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच राई, एक चौथाई चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग। हल्का सा भूनने के बाद इसके अंदर मैंने डाल दिए ये प्याज कटे हुए और हरी मिर्ची कटी हुई। इन दोनों को हमें अच्छे से भूनना है। प्याज को ज़्यादा लाल होने तक ना भूनें, बस इसका कच्चापन दूर हो जाए तब तक इसे भूनें। उसके बाद नमक स्वाद के अनुसार एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर अच्छे से मिलाना मिलाना है और लगभग इसे दो मिनट के लिए पकाना है। तो दो मिनट हो गए। अब ये जो भुना हुआ मसालेदार प्याज है वो भी हमें दही के अंदर डाल देना है आलू के साथ ही और इसे अच्छे से मिला लेना है। तो लीजिए बनकर तैयार है ये आलू वाली dahi tadka। सच बता रही हूँ, ये खाने में इतनी टेस्टी लगती है ना, मतलब आपको ज़्यादा कुछ मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। आलू प्याज तो हमारे घर पे वैसे भी होता ही है और ये बहुत ही टेस्टी लगती है, चाहे चावल के साथ, आटे की रोटी के साथ या फिर भाखरी के साथ, या फिर सभी कुछ नहीं खाना है बस ऐसे ही खा लीजिए, पेट भी भर जाएगा और अच्छा भी लगेगा। तो इसे ट्राई करना और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.